Hello everyone, welcome to KanadAcademy. जैसे कि कल हमने मॉक टेस्ट को लेकर एक वीडियो आपके सामने रखी थी कि एनटीए की वेबसाइट पर जाकर आप मॉक टेस्ट कैसे दे सकते हैं। अगर अभी आप अभी तक आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो जाकर आप ये वीडियो देख सकते हैं, एनटीए की वेबसाइट पर मॉक टेस्ट कैसे दें। तो उस वीडियो के अंत में मैंने आपसे कहा था कि मैं आपके लिए नेक्स्ट वीडियो जो है वो लेकर आऊँगी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आपको एनटीए की वेबसाइट से कैसे डाउनलोड करने हैं। तो आज का जो ये वीडियो है ये उसी सिलसिले में है कि आप कैसे previous year question papers download कर सकते हैं एनटीए की वेबसाइट से। तो इसके साथ साथ मैं आपको ये भी बताऊंगी कि आपको Answer Key कैसे डाउनलोड करनी है। जो भी Answer Key आप जिस ईयर की चाहते हैं तो आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, तो वो भी इस वीडियो में बताऊंगी। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स आप लोग कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो एनटीए की वेबसाइट पर आपको जाना है, N T A dot A C dot in पर जाकर आप वेबसाइट पर जा सकते हैं। इसमें डाउनलोड्स का ऑप्शन आप देख रहे हैं। डाउनलोड का ऑप्शन पे जैसे ही क्लिक करेंगे आपके सामने प्रीवियस ईयर एग्ज़ाम पेपर्स इस तरीके से शो होगा। तो यहाँ पर आप दो चीज़ें कर सकते हैं। अगर आपको अपने सब्जेक्ट वाइज ही, जैसे 2018 से आपके ऑनलाइन एग्जामिनेशन स्टार्ट हुए थे, तो 2018 से लेकर 2023 तक का आपको अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड ही पेपर डाउनलोड करना है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पर आप यहाँ पर एनी सेलेक्ट करेंगे, एग्ज़ाम टाइप, UGC-NET और पेपर। तो पेपर यहाँ पर आप अपना जो सब्जेक्ट है उसको चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर योगा सेलेक्ट कर रही हूँ एंड आफ्टर डेट सर्च। अब ऐसा करने से जो योगा के पेपर जितने एनटीए की वेबसाइट पर अपलोड किए गए हैं 2018 से लेकर अब तक, तो वो सारे पेपर आपको शो होंगे। उनका शिफ्ट वाइज भी आपको शो हो जाएगा, ईयर भी शो होगा और जो सब्जेक्ट का नेम है वो भी शो होगा। जैसे यहाँ पर है exam name UGC-NET, paper name yoga, year भी यहाँ पर दिए गए हैं, अलग-अलग ईयर है, देख सकते हैं आप, है ना। और डेट ऑफ एग्ज़ामिनेशन यहाँ पर दी गई है कि जिस डेट पे जो एग्ज़ाम हुआ होगा, शिफ्ट दिया गया है और यहाँ पर आप कर सकते हैं डाउनलोड। डाउनलोड पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने वो पेपर ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप ये जो प्रिंट का ऑप्शन देख रहे हैं आप, डायरेक्ट आप कंट्रोल प्लस पी भी कर सकते हैं। और यहाँ पर इस प्रिंट ऑप्शन से दो चीज़ें होती है, या तो आप डायरेक्ट प्रिंट निकाल लीजिए या फिर अगर आप सेव करना चाहते हैं तो सेव एज पीडीएफ भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे अगर आप प्रिंट के ऑप्शन में जाते हैं वो प्रिंटर का शो करेगा, तो आप यहाँ से उसकी जगह सेव एज पीडीएफ कर लीजिए और यहाँ से सेव एज पीडीएफ करने पर यहाँ पर आप सेव पे ऑप्शन पे जाकर डायरेक्ट उस पेपर को सेव भी कर सकते हैं जिस भी फोल्डर पर आप चाहते हैं। ऐसे करने से पेपर आपका ये जो है ये सेव हो जाएगा।
ठीक है, और यहाँ पर आप इसे कर लीजिए सेव। जो भी आप जिस भी डेस्टिनेशन पे चाहते हैं वहाँ पर जाकर इसे सेव कर सकते हैं। तो ये पार्ट तो हो गया आपका कि आपको अगर अपने सब्जेक्ट का ही करना है। अगर आप सिर्फ पेपर वन का करना चाहते हैं कि जितने भी सब्जेक्ट के अभी तक पेपर वन हुए हैं उसका आपको डाउनलोड करना है, तो आप सिंपली क्या करेंगे, पहले पेज को रिफ़्रेश कर लीजिए। यहाँ पे ईयर सेलेक्ट कीजिए, जैसे मैं यहाँ पर 2000 जो 23 है उसका सेलेक्ट कर रही हूँ। एग्ज़ाम टाइप सेलेक्ट कीजिए, यहाँ पर मैंने ऑल सेलेक्ट कर लेना है। ऑल को सेलेक्ट करते ही सर्च। अब यहाँ पर 2023 जो जून वाला एग्ज़ाम हुआ था उसमें जितने भी पेपर हुए थे सारे पेपर आपके सामने ओपन हो जाएंगे। यहाँ पर ये अलग-अलग पेजेस में शो हो रहा है आपके पास, पेज नंबर वन टू थ्री ऐसे ये नाइन तक जा रहा है। अगर आप एक ही पेज में चाहते हैं कि आपको सारे पेपर एक साथ दिख जाएं तो यहाँ पर ये एंट्रीज शो कर रहा है, इसमें आप ऑल कर लीजिए। ऑल करते ही इस जितने भी पेपर आपके जून 2023 में हुए थे वो एक ही जगह आपको शो हो जाएंगे, आपको नेक्स्ट नहीं करना पड़ेगा बार-बार। ठीक है, अब आप क्या करेंगे कि जैसे आपको सिर्फ जनरल पेपर जो पेपर वन है उसको डाउनलोड करना है, तो यहाँ पर सब्जेक्ट के दिया गया है, सब्जेक्ट के नाम के साथ वो जनरल पेपर दिया गया है और शिफ्ट दी गई है, डेट भी दी गई है एग्ज़ाम की। तो यहाँ से आप सीधा पेपर वन ही सिर्फ डाउनलोड कर सकते हैं अगर आप सिर्फ पेपर वन चाहते हैं। अपने सब्जेक्ट का, पर्टिकुलर सब्जेक्ट का चाहते हैं तो वहाँ पर आप सब्जेक्ट डाल सकते हैं, ईयर डाल सकते हैं, तो वो उसके द्वारा आप सर्च कर सकते हैं। ठीक है, तो पेपर वन के लिए आप देख सकते हैं जैसे कॉमर्स का पेपर वन है शिफ्ट वन का, शिफ्ट टू का कॉमर्स का पेपर वन है। इसी तरीके से लाइब्रेरी एंड इंफॉर्मेशन साइंस का आपका जनरल पेपर है जो कि शिफ्ट टू में आपका हुआ था। इसी तरीके से अलग-अलग सब्जेक्ट के आपको जनरल पेपर्स शो हो जाएंगे। तो ये तो पार्ट थी कि कॉमन पेपर के लिए आप कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं या डाउनलोड कर सकते हैं पेपर और अपना सब्जेक्ट वाइज कैसे कर सकते हैं। तो जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पे पूछी गई है वो आपको डाल देनी है। नेक्स्ट कि आप Answer Key कैसे डाउनलोड करेंगे। भाई पेपर तो आपने कर दिया, अब आप पेपर जब लगा रहे हैं सही है गलत है वो आपको Answer Key से पता चलती है। आपको सिंपली क्या करना है, UGC-NET, जैसे मुझे लेटेस्ट चाहिए UGC-NET जून 2023 Answer Key, ये यहाँ पर आ गया। यहाँ पर आते ही जो वो Answer Key है जिस भी लोकेशन पर होगी उस लोकेशन का लिंक आपके सामने आ जाएगा। तो आपको ईयर ज़रूर डालना है कि आप कौन से ईयर की Answer Key चाहते हैं। UGC-NET जून 2023 की चाहते हैं, 2022 की चाहते हैं, तो वैसे ही आप कर लीजिए। अब यहाँ पर इस लोकेशन पर वो Answer Key है तो वो लोकेशन मेरे सामने ओपन है, उस पर क्लिक कर लेंगे। यहाँ पर आप पब्लिक नोटिस पे देख सकते हैं UGC-NET जून 2023 फाइनल Answer Key.
अब वो फाइनल Answer Key जो है वो आपके सामने ओपन हो जाएगी उस लिंक पर क्लिक करते ही। अब जैसे Answer Key आपके सामने ओपन हो गई है तो वैसे ही कंट्रोल पी करके आप उसे सेव कर सकते हैं जिस भी डेस्टिनेशन पे चाहते हैं। अब जैसे ये Answer Key है आपकी तेरह तारीख से इक्कीस तारीख तक आपके दो दो शिफ्ट में एग्ज़ाम हुए हैं, तो काफ़ी सारी आंसर्स की इसमें होंगी, है ना, सिर्फ एक पेपर की नहीं है। आपकी तेरह तारीख से इक्कीस तारीख तक जितने भी पेपर हुए हैं सारी आंसर्स की आपकी एक साथ होती है। तो पर्टिकुलर अपने सब्जेक्ट के Answer Key ढूँढने में कई बार हमें दिक्कत हो जाती है, तो इसके लिए आपके सामने एक छोटी सी ट्रिक है कि आपको क्या करना है। यहाँ पर सिम क्या करेंगे, यहाँ पर पर्टिकुलर अपने सब्जेक्ट की कोई भी Answer Key ढूँढने के लिए तो या तो आप कंट्रोल एफ टाइप कर लीजिए या यहाँ पर सर्च का ऑप्शन है, ये देख रहे हैं आप, सर्च का ऑप्शन करते ही आप क्या कर लेंगे, यहाँ पर आपका जो भी सब्जेक्ट का नेम है, जैसे आ, मुझे चाहिए योगा के Answer Key, मैंने यहाँ पे योगा टाइप किया। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं योगा, डायरेक्ट योगा वाली Answer Key खुल गई, कहाँ तेरह तारीख में था, कहाँ इक्कीस तारीख का आपके सामने ओपन हो गया। इसी तरीके से आपको जो भी सब्जेक्ट का चाहिए, जैसे मैं यहाँ पर इंग्लिश टाइप कर रही हूँ, इंग्लिश टाइप करते ही यहाँ पर मेरे सामने इंग्लिश पे, का जो पेपर हुआ उसकी जो Answer Key है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर शिफ्ट भी है, शिफ्ट फर्स्ट की है, ठीक है। इसी तरीके से जिस भी सब्जेक्ट की आपको Answer Key चाहिए आप यहाँ पर जाकर सर्च करके उसको ईज़िली सर्च कर पाएंगे। तो अगर आपका पीडीएफ रीडर है कोई, वहाँ पर भी आता है, आ, आपकी जो पीडीएफ है सेव कर लेते हैं वो उसमें ओपन होती है, तो कंट्रोल एफ के माध्यम से आप ईज़िली पर्टिकुलर अपने सब्जेक्ट की Answer Key को सर्च कर सकते हैं। तो I hope ये जो वीडियो है आपके लिए काफ़ी आज की यूज़फुल रही होगी। आपको वीडियो कैसी लगी हमें लाइक करके कमेंट करके ज़रूर बताएं और ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसकी हेल्प मिल सके, वो अपने जो पेपर वो डाउनलोड करना चाहते हो करें आंसर्स की के माध्यम से, और इस तरीके से आप लोग एग्ज़ाम तक अपनी प्रैक्टिस कीजिए मॉक टेस्ट के माध्यम से, Previous Year Question Paper download करके। तो thank you all of you. आज के वीडियो में इतना ही।